नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुजय कुमार और आपका हमारे चैनल Sujay educator पर स्वागत है। जैसे कि आप जानते हैं कि हम लोगों का सेशन चल रहा है ANCIENT history का, तो दो पार्ट अभी ले हम लोगों ने डिस्कस कर चुका है और ये तीसरा पार्ट है। तो पिछले के दो पार्ट का थोड़ा सा मैं बता दूं कि मैंने क्या-क्या बताया था। तो जैसा कि मैंने दो पार्ट में आप, आपको बताया था कि ANCIENT Indian history में कितने साल पुराना कैसे कैसे लोगों का निर्धारण हुआ था, टीला कैसे बने थे, किस कार्बन डेटिंग विधि द्वारा पता लगाया जा सकता है कि कितने वर्ष पुराना कौन सा वस्तु है, और उसमें आपको हम सिक्कों के बारे में भी बताया था, गुप्त शासकों के और इम्पोर्टेंट बुक के राइटर का भी नाम आपको मैंने बताया था उस वीडियो में। तो अगर आपको देखना है तो आप पहले लिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी टाइम को गवाए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है भाषाई ढांचा पर, मतलब कि ANCIENT history में भाषा का आविष्कार, आविष्कार कैसे कैसे हुआ और कैसे कैसे लोग वहाँ पर कैसे कैसे करके पहुँचे। तो सबसे पहले ये बताते हैं दोस्तों कि ये जो भाषाई ढांचा है किस बेसिस पे और किस ANCIENT history के द्वारा ये कैसे कैसे किया गया है, वो सब आपको इस हम वीडियो में बताएंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला नोट है भाषाई ढांचा पे कि भारतीय भाषाई सर्वेक्षण लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया के संपादक ग्रियर्सन के अनुसार भारतीय द्वारा 180 भाषाएं और साढ़े पाँच सौ, ठीक है, यानी 550 बोलियां बोली जाती हैं। यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया दोस्तों, साढ़े पाँच सौ बोलियां बोली जाती है हमारे इंडिया में। 180 भाषाएं हैं और साढ़े पाँच सौ बोलियां बोली जाती है। किसके द्वारा पता लगाया गया था दोस्तों? लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा। सबसे पहले तो मैंने आपको ये बता दिया, हर एक पॉइंट के बाद नोट दिया जाएगा जो कि आपके एग्जाम व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा दोस्तों। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यह भाषाएं चार महत्वपूर्ण वर्गों में विभाजित है, चार महत्वपूर्ण वर्गों में विभाजित है, ठीक है। कौन कौन सा है? पहला है ऑस्ट्रो एशियाटिक, दूसरा है टिबेटो बर्मीज, तीसरा है ड्रेविडियन, चौथा है इंडो आर्यन, ठीक है। अब ये चारों को हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे, ऑस्ट्रो एशियाटिक, टिबेटो बर्मीज, ड्रेविडियन और इंडो आर्यन। तो सबसे पहले दोस्तों ऑस्ट्रो एशियाटिक के बारे में पढ़ लेते हैं। ऑस्ट्रो एशियाटिक के बारे में है कि ऑस्ट्रेलियन भाषा परिवार दो उप परिवार में बटा है, ठीक है। ये ऑस्ट्रेलियन भाषा से लिया गया है दोस्तों, ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा जो है ये ऑस्ट्रेलिया भाषा से लिया गया है और ऑस्ट्रेलिया भाषा को दो उप परिवार में बांटा गया। पहला वो आता है जो भारतीय उपमहाद्वीप में उपमहाद्वीप में बोली जाने वाली एस्ट्रो एशियाटिक भाषा होती है। यानी भारतीय उपमहाद्वीप में जो बोली जाती है उसको हम क्या कहते हैं दोस्तों? एस्ट्रो एशियाटिक, ठीक है, जो आपकी, जो कि अभी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। दूसरा जो उप परिवार में इसको बांटा गया है, ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण पूर्वी एशिया में बोली जाने वाली एस्ट्रोनेशियन को कहते हैं, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण पूर्वी एशिया में जो बोली जाती है उसको क्या कहा जाता है? एस्ट्रोनेशियन कहा जाता है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट पे आते हैं, एस्ट्रो एशियाटिक परिवार की मुंडा और मन खमेर दो शाखाएं हैं, ठीक है। एस्ट्रो एशियाटिक परिवार की जो मुंडा है और मन खमेर, इसकी कितने शाखाएं हैं? दो शाखाएं हैं। नेक्स्ट है, मान खमेर खासी भाषा का प्रतिनिधित्व करती है जो निकोबार द्वीपों में बोली जाती है, ठीक है। मान खमेर, सबसे पहले एक बात समझ लीजिए कि ये जो एस्ट्रो एशियाटिक है, आपको तो पहले मैंने बताया कि एस्ट्रो एशियाटिक दो में विभाजित है, एक उपमहाद्वीप में जो बोली जाती है और एक ऑस्ट्रेलिया और पूर्वी एशिया में बोली जाती है, उसको ऑस्ट्रोनेशियन और उसको एस्ट्रो एशियाटिक। तो एस्ट्रो एशियाटिक परिवार की दो शाखाएं हैं, एस्ट्रो एशियाटिक की शाखाएं दो हैं, कौन कौन? एक मुंडा है और एक मन खमेर है। तो मान खमेर जो है वो खासी भाषा का प्रतिनिधित्व करती है जो निकोबार द्वीप में बोली जाती है। कहाँ बोली जाती है दोस्तों? निकोबार द्वीप में बोली जाती है। मान खमेर जो भाषा है खासी भाषा का प्रतिनिधित्व करती है और निकोबार द्वीप में बोली जाती है। नेक्स्ट है, लेकिन मुंडा बहुत सारे जगहों पर बोली जाती है, ठीक है। मुंडा बहुत सारे जगहों में बोली, बोली जाती है, जैसे कहाँ कहाँ पर बोली जाती है दोस्तों? झारखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, यह सब संथालियों द्वारा बोली जाती है। जो संथाली होते हैं वहाँ के, उनके द्वारा यह भाषा बोली जाती है मुंडा। एस्ट्रो एशियाटिक के बारे में आपको मैंने बता दिया, एक बार फिर से रिवाइज करा देते हैं कि एस्ट्रो एशियाटिक में उपमहाद्वीप में दो, दो में विभाजित है इसका परिवार, ठीक है। पहला जो भारतीय उपमहाद्वीप में बोली जाती है उसको एस्ट्रो एशियाटिक, ठीक है, और उसका जो ऑस्ट्रेलिया और पूर्वी एशिया में बोला जाता है उसको एस्ट्रोनेशियन, और उसके दो शाखाएं हैं मुंडा और एक और आपको क्या बताया मैंने, मान खमेर। मान खमेर खासी भाषा का प्रतिनिधित्व करती है, लेकिन उससे ज़्यादा मुंडा भाषा बोली जाती है, जैसा कि आपको मैंने बताया झारखंड, बिहार, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, ये सब संथालियों द्वारा बोली जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है तिब्बतो बर्मी, जो कि दूसरा पार्ट है हमारा लैंग्वेज का, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण वर्गों में बांटा गया था। भाषा का दूसरा वर्ग चीनी तिब्बती परिवार की शाखा है, ठीक है। इसमें है कि भारतीय उपमहादेश में तिब्बतो बर्मीज हिमालय के किनारे किनारे उत्तर पूर्वी असम से उत्तर पूर्वी पंजाब तक फैली है, ठीक है। भारतीय उपमहादेश में तिब्बतो बर्मीज हिमालय के किनारे किनारे उत्तर पूर्वी असम से उत्तर पूर्वी पंजाब तक फैली हुई है। कौन? ये तिब्बतो बर्मीज। अब आते हैं तिब्बतो बर्मीज के बारे में। अनेक जनजातियों द्वारा इस भाषा को 116 बोली बोली जाती है। कितना बोली बोली जाती है दोस्तों? ये एक सौ सोलह, एक सौ सोलह बोलियाँ बोली जाती है ये जनजातियों द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट है, जिन उत्तर पूर्वी राज्यों में बोली जाती है, जैसे है त्रिपुरा है, सिक्किम है, असम है, मेघालय है, अरुणाचल प्रदेश है, नागालैंड है, मिजोरम और मणिपुर, यानी ये सब इंपॉर्टेंट राज्य में ये भाषा बोली जाती है। कौन सी भाषा? तिब्बतो बर्मीज, याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, यह भाषा ज़्यादा विकसित नहीं हो पाई क्योंकि इसकी अपनी कोई प्रकार की लिखावट नहीं थी। इस भाषा में मुंडा भी शामिल था, ठीक है दोस्तों।
जैसा मतलब कि ज़्यादा ही विकसित नहीं हो पाई तिब्बतो बर्मीज, जो कि दूसरा पार्ट है इसका। पहला एस्ट्रो एशियाटिक बताया और दूसरा ये जो है तिब्बतो बर्मीज, ये ज़्यादा विकसित नहीं हो पाई क्योंकि इसका कोई अपना कोई लिखावट नहीं था और इस प्रकार का ही भाषा मुंडा भी था जिसका अपना कोई लिखावट नहीं रहने की वजह से इसका कोई अस्तित्व ज़्यादा दिन तक विकसित नहीं हो पाया। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है हम लोग का ड्रेविडियन। ड्रेविडियन के बारे में पढ़े हैं कि देश में बोली जाने वाली तीसरा परिवार द्रविड़ भाषाओं का है। यह बोली पूरे दक्षिण भारत में बोली जाती है। ठीक है दोस्तों, दक्षिण भारत में आप लोग समझ रहे हैं केरल, तमिलनाडु, ये सब में बोला जाता है। ठीक है, दक्षिण भारत यही मतलब ये सब राज्य में होते हैं। आइए द्रविड़ भाषा बोली जाती है, देश में बोली जाने वाली तीसरा परिवार यही है। ठीक है, और बहु बहुई को द्रविड़ भाषा का प्राचीनतम रूप माना जाता है। द्रविड़ भाषा का प्राचीनतम रूप किसको माना जाता है? बहुई को। ठीक है, इस भाषा की तिथि चौथी शताब्दी ईसा पूर्व निर्धारित की जाती है। इस भाषा की तिथि कब निर्धारित की जाती है दोस्तों? चौथी शताब्दी ईसा पूर्व निर्धारित की जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है, आगे आपको हम बताते हैं नेक्स्ट पॉइंट में कि यह अभी भी ईरान, तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बलूचिस्तान और सिंध राज्यों में बोली जाती है। कौन? तिब्बतो थी ड्रेविडियन, सॉरी तिब्बतो बर्मीज नहीं, तिब्बतो बर्मीज का लिखावट नहीं होने की वजह से तो वो तो ज़्यादा विकसित नहीं हो पाए थे और मुंडा भी। और ये जो भाषा है आपका ड्रेविडियन, ये अभी भी ईरान, तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बलूचिस्तान, सिंध राज्यों में बोली जाती है द्रविड़ भाषा। ठीक है, नेक्स्ट है, इसकी उत्पत्ति पाकिस्तान क्षेत्र से होते हुए दक्षिण भारत पहुंची, जहां इसे tamil, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम भाषा की उत्पत्ति हुई। याद रखिए ये सब जितने भी भाषा हैं सब इसी से उत्पन्न हुए हैं। ठीक है, ये पाकिस्तान क्षेत्र से होते हुए दक्षिण भारत में पहुंची थी। ठीक है, नेक्स्ट है कौन? द्रविड़ भाषा। झारखंड और मध्य भारत में बोली जाने वाली ओराव अथवा करोड़ों भाषा जो है भी द्रविड़ है, लेकिन अराव जनजातियों द्वारा ही बोली जाती है। झारखंड और मध्य भारत में ही बोली जाती है ये ओराव, ठीक है, लेकिन ये सिर्फ आपको ओराव जनजातियों द्वारा बोली जाती है। अब नेक्स्ट है जो कि लास्ट है, पहला एस्ट्रो-एशियाटिक बताया आपको मैंने, तिब्बतो बर्मी बताया, फिर द्रविडियन बताया, and the last Indo Aryan के बारे में अब हम आपको बताने वाले हैं। ये चौ चौथी भाषा है, सॉरी चौकी लिख दिया है यहाँ पर, ये चौथी भाषा वर्ग है जो कि हिंद आ रहे हैं, जो हिंद यूरोपीय परिवार का है। ठीक है, हिंद यूरोपीय परिवार का है जो इंडो आर्यन भाषा का यूज करते थे। नेक्स्ट है, यह कहा जाता है कि यह भाषा हिंद, हिंदी ईरानी दर्दी और हिंद आर्य नामक तीन उपशाखाओं में बट गई। ठीक है, हिंद, हिंदी ईरानी दर्दी और हिंद आर्य नामक तीन उपशाखाओं में बट गई। कौन? इंडो आर्यन भाषा। ईरानी जिसे हिंदी ईरानी भी कहते हैं, वह ईरान में बोली जाती है और इसका प्राचीनतम प्राचीनतम नमूना अवेस्ता में मिलता है। ठीक है, ईरानी जो है जिसे हिंद ईरानी भी हम लोग कहते हैं, वह ईरान में बोली जाती है। इसका प्राचीनतम नमूना अवेस्ता में मिलता है। ठीक है, दर्दी भाषा पूर्वी अफगानिस्तान और उत्तरी पाकिस्तान और कश्मीर की है। यद्यपि अधिकतर विद्वान दर्दी भाषा को हिंद आर्य की शाखा मानते हैं, ठीक है। दर्दी भाषा जो है हमारा, ठीक है, पूर्वी अफगानिस्तान में आपको ये बोला जाता है, हिंद आर्य की शाखा मानते हैं। दर्दी भाषा को कौन? पूर्वी अफगानिस्तान और उत्तरी पाकिस्तान और कश्मीर की यद्यपि अधिकतर विद्यमान जो दर्दी भाषा है उसको हिंद आर्य की शाखा मानते हैं, लेकिन ये ज़्यादातर अफगानिस्तान और उत्तरी पाकिस्तान और कश्मीर की भाषा इसको कहा जाता है। हिंद आर्य भाषा पाकिस्तान भारत, ठीक है, हिंद आर्य जो भाषा है पाकिस्तान भारत बांग्लादेश श्रीलंका और नेपाल में बोली जाती है, याद रखिएगा। पाकिस्तान भारत बांग्लादेश श्रीलंका और नेपाल में सिर्फ ही बोली जाती है हिंद आर्य भाषा। लगभग 500 हिंद आर्य भाषा उत्तर और मध्य भारत में बोली जाती है। लगभग 500 हिंद आर्य भाषा कहाँ पर बोली जाती है? उत्तर और मध्य भारत में बोली जाती है। नेक्स्ट है, कश्मीरी मूलतः दर्दी हैं, लेकिन यह गहरे रूप से sanskrit से और परवर्ती प्राकृत से प्रभावित रही है। एक बात ध्यान रखिए, जैसे आपके दर्दी भाषा में बताएं कि ज़्यादातर ये भाषा अफगानिस्तान पाकिस्तान और कश्मीर बोली जाती थी, लेकिन ये विद्वान लोग मानते थे कि ये वहाँ की भाषा नहीं है, ये हिंद आर्य की भाषा है, ठीक है। लेकिन ऐसा कुछ था नहीं, और इसके वजह से कश्मीरी मूलतः जो कहा जाता है कि दर्दी भाषा जो गहरे रूप से sanskrit से आई जो दर्दी भाषा है वो कहाँ से उत्पन्न हुई है? sanskrit से परवर्ती प्राकृत से प्रभावित रह चुकी है, मतलब उससे कुछ इंटरकनेक्टेड रहा है। तो दर्दी भाषा का ये सब चीज़ आपको मैंने बताया। नेक्स्ट है, मुंडा और द्रविड़ दोनों के बहुसंख्यक शब्द ऋग्वेद में मिलता है, याद रखिएगा। मुंडा और द्रविड़ जो ये भाषा है दोनों के बहुसंख्यक शब्द कहाँ मिलता है दोस्तों? ऋग्वेद में मिलता है। हमारे आपको मालूम होगा कि मैंने फर्स्ट वीडियो में ANCIENT history में बताया था कितने वेद होते हैं, चार मैंने बताया था आपको, आप जाकर देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। अब देखिए थोड़ा सा इतना तो आपको लैंग्वेज के बारे में बता दिया मैंने कि लैंग्वेज कैसे कैसे होता है हमारे देश में, प्राचीनतम प्राचीन मतलब इतिहास से कैसे कैसे लोग कैसे कैसे भाषा का आविष्कार हुआ और कैसे कैसे लोग बढ़े। तो लैंग्वेज के बारे में तो हो गया। अब थोड़ा सा पारिस्थितिकी इकोलॉजी के बारे में बात कर लेते हैं कि ये क्या होता है, हमारा जो चाल चलन था मतलब कैसे कैसे हम लोग बदले। प्राचीन काल में मनुष्य, आपको ही मालूम होगा कि प्राचीन काल में मनुष्य जंगली पैदावार को एकत्रित कर तथा पक्षियों और पशुओं का शिकार कर जीवन यापन करते थे, ठीक है। क्या क्या करते थे? जंगली पैदावार को एकत्रित करते थे और पक्षियों और पशुओं का शिकार करके जीवन यापन करते थे, ठीक है। ये आपको भी मालूम होगा, आपने बचपन की किताब में पढ़ा होगा। नेक्स्ट है पर्यावरण, इसी से रिलेटेड है, पारिस्थितिक इकोलॉजी में ही आता है पर्यावरण। पर्यावरण का अर्थ होता है प्राकृतिक और मानव निर्मित, दो ही चीज़ होगा, न तो प्राकृतिक होगा और नहीं तो मानव निर्मित होगा। तो सबसे पहले हम लोग प्राकृतिक के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद फिर मानव निर्मित के बारे में पढ़ेंगे। प्राकृतिक का मतलब होता है, इसका अर्थ है कि तत्वों में मिट्टी, हवा और पानी जिनके सहारे पशु, पौधे और मनुष्य जीवित रहता है, ठीक है। यानी जो इसका अर्थ है कि तत्वों में मिट्टी, हवा और पानी जिनके सहारे पशु, पौधे और मनुष्य जीवित रहता है, इसका मतलब होता है प्राकृतिक। और जो दूसरा है मानव निर्मित, उसका मतलब होता है कि इस पर्यावरण से भोजन, आश्रय और परिवहन की सुविधा मिलती है, जैसे सड़क और आवास, ठीक है, सड़क और आवास आप जिसको कह सकते हैं, इससे आपका मानव निर्मित का आपका डेफिनेशन मिल सकता है दोस्तों। नेक्स्ट है नोट, आपको कहा था मैंने कि मतलब हर पॉइंट के बाद दिया जाएगा। देखिए ये पहला नोट है, जलवायु परिवर्तन के कारण प्राचीन विद्वानों का मत है कि तीसरी और दूसरी शताब्दियों में मध्य एशिया में और सूखापन था और ठंडा तापमान था। ठीक है, मध्य एशिया में क्या था बाबू? सूखापन था और ठंडा तापमान था। ठीक है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि तीसरी और दूसरी शताब्दी में, ठीक है, मध्य एशिया में सूखापन और ठंडा तापमान था जलवायु परिवर्तन के कारण, विद्वानों का मानना है, जिन्होंने साइंटिस्ट उन्होंने रिसर्च किया है। अब देखिए नेक्स्ट है नोट कि भारत में प्राचीनतम मानव बस्ती की स्थापना प्राय पहाड़ी, पठारी और जंगली क्षेत्र में हुआ करती थी, जहां लोग शिकार करने के लिए पत्थर और हड्डियों का औजार बनाते थे। औजारों से कृषि भी हो जाते हो जाया करती थी। एक बात ध्यान रखिएगा कि जहाँ पर मतलब कि पहाड़ी और जंगली क्षेत्र होते थे वहीं पर लोग जीवन बसर करते थे, क्योंकि वहाँ पर लोगों को जानवर मार के खाने के लिए भी मिल जाता था और उनके हड्डियों से औजार ही बनाते थे और उस औजार से खेती बहुत अच्छी होती थी। ठीक है, कृषि का बहुत ज़्यादा मतलब उससे फ़ायदा होता था लोगों को, इसलिए वहाँ पर जीवन यापन सबसे ज़्यादा होता था। कहाँ पर दोस्तों? जहाँ पर पहाड़ी, पठारी और जंगली क्षेत्र हुआ करते थे। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं, जहाँ नदियाँ, झीलें, जंगल, पहाड़ियाँ धातु हैं और उपजाऊ मिट्टियाँ होती थी, लोगों को बसने के लिए आकर्षित करती थी। ये तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप भी समझ सकते हैं कि जहाँ पर भाई अगर उपजाऊ मिट्टी जहाँ पर रहेगा तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अगर उपजाऊ मिट्टी है तो वहाँ पर खेती बढ़िया होगी, और जब खेती बढ़िया होगी तो लोग वहाँ पर ज़्यादा लोग आकर्षित होंगे उसकी ओर, क्योंकि जब आकर्षित होंगे तो वहाँ पर लोग ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पर अपना जीवन बसर कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, सड़कों और रेल मार्गों की तरह नदियाँ परिवहन के मार्ग बनी। ठीक है, जो सड़क है और रेल मार्ग है कि इसका निर्माण कैसे हुआ? नदियाँ के परिवहन, अगर मान लीजिए कि नदी चल रही है, नदियाँ मतलब नदी तो पूरा धार से बह रही है, उस समय तो प्राचीन काल का है, है तो वो तो नदियाँ तो बहुत मतलब रफ्तार से बह रही है, तो जब वो बढ़ती थी ना तो सड़क काट देती थी। ठीक है, सड़क काट कर और रेल मार्गों का निर्माण कर देती थी, जंगलों को साफ कर देती थी और फिर वहाँ फिर से जंगलों को उगने से रोकती थी। इस तरह भूमि की सिंचाई भी हो जाया करता था। ठीक है, भूमि की देखिए इससे फ़ायदा क्या होता था, एक तो नदियाँ बह रही है, तो जब नदी बह रही है तो उससे तो एक चीज़ हो गया कि भाई वो सड़क के लिए भी रास्ता बना दी, काट दी पूरा रास्ता, और रेल मार्गों के लिए भी रास्ता बना दिया करती थी, और उससे जो भूमि था भूमि था उससे उसकी सिंचाई भी हो जाया करती थी। और जब सिंचाई बढ़िया होगा तो भाई खेती भी बढ़िया होगा, तो इससे बहुत अच्छा हो जाया करता था उस समय के काल में। नेक्स्ट पॉइंट, लेकिन इससे घटा भी था, आगे बताएंगे आपको। घग्गर हकरा समरूप नदी सरस्वती यमुना सतलज से मिल गई और तीनों ने मिलकर हड़प्पा संस्कृति के विकास में योगदान दिया। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों आपके एग्जाम व्यू से, घघरा हकरा समरूप नदी सरस्वती यमुना और सतलज से मिल गई, ठीक है। सरस्वती यमुना सतलज से मिल गई कौन? घघरा हकरा समरूप नदी। और ये तीनों ने मिलकर किस चीज़ का मतलब ये विकास कर दिया? हड़प्पा संस्कृति का विकास कर दिया, ठीक है दोस्तों, ऐसे करके, ठीक है, आपको मैंने बता दिया। अब एक आध दो पार्ट के बाद से आपका हड़प्पा संस्कृति स्टार्ट हो जाएगा, उसके बारे में पूरा डिटेल हम आपको बताएंगे। साइंटिस्ट के अनुसार तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में हड़प्पा संस्कृति के क्षेत्र में यथेष्ट वर्षा होती थी, याद रखिएगा। आपको हम तीसरी या दूसरी शताब्दी में बताए थे कि वहाँ पर बहुत ठंडा तापमान था और सूखापन बहुत हो गया था, ठीक है, हड़प्पा में। और यहाँ पर तीसरी शताब्दी के ईसा पूर्व में हड़प्पा संस्कृति के क्षेत्र में बहुत वर्षा होती थी, ठीक है। अब यहाँ देखिए, अब वर्षा के कारण बहुत सारा नुकसान भी होता था, फायदा भी होता था। वर्षा होती थी तो सिंचाई भी अच्छा हो जाती थी, और फिर जब सिंचाई अच्छा होगा तो खेती भी अच्छा होगा, खेती भी अच्छा होगा तो लोग उसकी ओर आकर्षित होंगे उस जगह की ओर, और जब वहाँ पर आकर्षित होंगे तो वहाँ का मतलब बढ़ेगा, ठीक है दोस्तों। तो अब उसके साथ नुकसान क्या होता था वो बताते हैं आपको। उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में भारी वर्षा से खेती की बहुत अच्छी होती थी, लेकिन लोगों को नियमित काम करने से रोक देती थी। वर्षा तो अच्छा होता था, खेती भी बहुत अच्छा होता था, लेकिन क्या होता था दोस्तों, वहाँ पर नियमित लोगों को नियमित काम करने से वो रोक देती थी। जैसे गौतम बुद्ध, देखिए अब एग्जाम्पल आपको सम-, समझाते हैं कि जैसे गौतम बुद्ध प्रति वर्ष वर्षा काल में चार माह के लिए उपदेश देने और पर्यटन स्थगित कर दिया करते थे और किसी स्थान पर वर्षावास करते थे। मतलब चार माह के लिए वर्षा की वजह से वो अपना उपदेश देना बंद कर देते थे और कहीं कोई दूसरे स्थान पर वर्षावास का मतलब कि वहाँ पर वह रहते थे, ठीक है, वहाँ पर चल जाते थे रहने के लिए। जैसे उन्होंने रहा था राजगृह में रहा था, वैशाली में रहा था, श्रावस्ती में रहा था। कहा जाता है कि श्रावस्ती में उन्होंने छब्बीस वर्षावास किया। कितना किया दोस्तों? छब्बीस वर्षावास किया था। नेक्स्ट पॉइंट नोट है कि प्राचीन काल में अनेक वृक्ष जिनमें नीम, पीपल, what, शम्मी और तुलसी शामिल है, पवित्र माने जाते थे। औषधीय विशेषताओं के कारण इन सब का बड़ा महत्व था एवं इनकी सुरक्षा की जाती थी और पूजा भी की जाती थी। अब देखिए दोस्तों, आज तक भी जो ये नीम, पीपल, what, शम्मी और तुलसी है, उसकी आज भी पूजा की जाती है। अब, अब हम लोग को तो ये मालूम नहीं था कि क्यों इसकी पूजा की जाती है, क्योंकि पूजा इसलिए की जाती थी कि सब इस समय, उस समय तो कोई मेडिसिन था नहीं कि भाई किसी का तबीयत खराब हो गया तो मेडिसिन दे दो, काम खत्म हो जाएगा। तो उस समय तो भाई यही सब दिया जाता था, पीपल, what, शमी, तुलसी सबके पत्ता दिया करके, कुछ रजनीगंधा ये सब मिला करके, तुलसी गंधा है वो सब जो कहा जाता है वो सब मिला करके दे दिया जाता था, तो लोग की जान वहाँ पर बच जाया करती थी। औषधीय से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, इसलिए उसकी पूजा भी की जाती थी और उसकी रक्षा भी की जाती थी, ठीक है। आज समझ में आ गया आप लोग को कि क्यों ये पीपल, what, शमी और तुलसी जी की पूजा की जाती है। नेक्स्ट, तो चलिए दोस्तों आज के लिए हम लोग इतना ही डिस्कस करने वाले करेंगे।
नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में शायद आपको हड़प्पा संस्कृति के बारे में पढ़ने को मिलेगा, या अगर अगले वीडियो में नहीं मिला तो उसके बाद वाला वीडियो में हड़प्पा संस्कृति स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों। और ऐसे करते करते हम लोग पूरा ANCIENT history खत्म करने वाले हैं और एंशिएंट से एकदम मॉडर्न हिस्ट्री तक जाने वाले हैं, एकदम प्राचीन से लेकर एकदम आधुनिक तक। तो बस आप लोग वीडियो में बने रहिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और कमेंट में बताएं कि वीडियो कैसा लगा। और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि हमारा TELEGRAM GROUP है, अगर इस वीडियो का आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे TELEGRAM GROUP में ज्वाइन हो सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और हमको INSTAGRAM पे फॉलो कर सकते हैं, तो वो आप लिंक डिस्क्रिप्शन दिया में दिया हुआ है, आप वहाँ से जाकर हमको फॉलो कर सकते हैं। तो तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नए मज़ेदार ट्रिक, नए मज़ेदार टॉपिक के साथ। तब तक के लिए।